नमस्कार, SanskritiPCS के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है प्राची मिश्रा। चलिए एक बार नजर डाल लेते हैं आज के प्रमुख मुद्दों पर जिन पर हम विस्तार से चर्चा करेंगे। सबसे पहला है राष्ट्रीय सुशासन केंद्र के बारे में जानेंगे, दूसरा है फ्रांसिस स्कॉट की ब्रिज के बारे में, तीसरा है fighter jet Tejas MK-1A के बारे में और अंत में है Gulal Gota क्या है क्योंकि इसको हाल ही में जीआई टैग दिया गया है। सबसे पहले शुरुआत कर लेते हैं किससे, तो राष्‍ट्रीय सुशासन केन्द्र से। क्या करता है ये राष्‍ट्रीय सुशासन केन्द्र? तो यह बेसिकली इन्होंने एक सत्रह जो देश हैं उनके साथ एक एमओयू पर साइन कर रखा है, ठीक है, साझेदारी कर रखी है विदेश मंत्रालय और राष्‍ट्रीय सुशासन केन्द्र ने। इसके तहत ये सत्रह देशों के जो भी ब्यूरोक्रेट्स होते हैं, ऑफिसर्स होते हैं, उनको ये ट्रेनिंग प्रदान करते हैं। कौन? राष्‍ट्रीय सुशासन केन्द्र। तो यह इसका चौथा संस्करण जो आयोजित किया जा रहा है, इसमें ट्रेनिंग प्रदान की गई है कंबोडिया को, तो इसीलिए यह चर्चा में है। तो हाल ही में राष्‍ट्रीय सुशासन केन्द्र में कंबोडिया के सिविल सेवकों के लिए चौथा प्रशिक्षण कार्यक्रम शुरू किया गया है। विदेश मंत्रालय की साझेदारी में राष्‍ट्रीय सुशासन केन्द्र सत्रह देशों, कौन कौन से सत्रह देश हैं, तो सबसे पहले देख लेते हैं बांग्लादेश, केन्या, तंजानिया, ट्यूनीशिया, इसके बाद Seychelles, Gambia, Maldives, Sri Lanka, Afghanistan, Laos, Vietnam, Nepal, Bhutan, Myanmar, Ethiopia, Eritrea और कंबोडिया शामिल हैं। तो इनके जो प्रशासनिक अधिकारी हैं इनको प्रशिक्षण प्रदान किया जाता है। बात कर लेते हैं अब हम किसकी, राष्‍ट्रीय सुशासन केन्द्र की। तो जो राष्‍ट्रीय सुशासन केन्द्र है यह भारत सरकार द्वारा वर्ष दो हज़ार चौदह में गठित किया गया था, ठीक है। एनसीजीसी प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायत विभाग भारत सरकार के तत्वाधान से एक स्वायत्त संस्थान है। तो ये कैसा संस्थान है? स्वायत्त संस्थान है। इसका मुख्यालय यदि मैं बात करूं तो नई दिल्ली में है और इसकी जो शाखा कार्य, जो कार्यालय है ये मसूरी में स्थित है। एनसीजीसी की स्थापना अध्ययन, प्रशिक्षण, ज्ञान साझा करने और अच्छे विचारों को बढ़ावा देने के माध्यम से सुशासन में सुधार लाने के उद्देश्य से की गई है कि जो भी लोक सेवक हैं वो अच्छे से जो प्रशासन है उसको आगे चला पाए, ठीक है। यह केंद्र सार्वजनिक नीति, शासन, सुधार, प्रशिक्षण और देश के सरकारी अधिकारियों के क्षमता वर्धन के क्षेत्र में कार्य कर रहा है कि उनको जो पोटेंशियल है उसको सुधारा जाए। बात करेंगे फ्रांसिस स्कॉट की ब्रिज के बारे में। तो यहाँ पर आपने देखा होगा कि एक जहाज था जो इस ब्रिज से टकरा गया और टकरा जाने के बाद इस ब्रिज का एक बड़ा हिस्सा गिर गया। इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि यह पुल अमेरिका के मैरीलैंड प्रांत के बाल्टीमोर शहर में स्थित है, ठीक है। इसे की ब्रिज के नाम से जाना जाता है और उन्नीस सौ सतहत्तर में ये जो ब्रिज है ये आम जनता के लिए खोल दिया गया था। यहाँ पर लोग क्या करते थे, ट्रेवल करते थे। ब्रिज इंपॉर्टेंट इसलिए भी हो जाता है क्योंकि यह दो स्थानों को जोड़ता है। कैसे? यह पटाप्सको नदी इस स्थान पर समुद्र से मिलती है और इसके दो छोर हैं। कौन कौन सा? एक पुल पटाप्सको नदी के दूसरे छोर को बाल्टीमोर बंदरगाह से जोड़ता था, इसीलिए यह इंपॉर्टेंट था। और ये दो हज़ार छह सौ मीटर लंबा पुल था। इसे 19वीं सदी में अमेरिकी कवि फ्रांसीसी स्कॉट के नाम से रखा गया था, क्योंकि इन्होंने क्या किया था, अमेरिका का राष्ट्रगान लिखा थी। राष्ट्रगान क्या था कि स्टार स्पैंगल्ड बैनर, इसको लिखा था। इसके पश्चात इन्हीं के नाम पर इस पुल का नाम रख दिया गया था। ठीक है, आगे बात कर लेते हैं Fighter jet Tejas M K one A के बारे में। तो हाल ही में तेजस मार्क वन ए लड़ाकू विमान का सफल परीक्षण किया गया है, इसलिए चर्चा में है। ये अपग्रेडेड वर्जन है इसका। ठीक है, तो M K one A L C A Tejas का एडवांस वर्जन है। ठीक, 2205 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से यह हवा में उड़ सकता है और यह छह तरह की मिसाइल ले जाने में सक्षम है। इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है, मजबूत इसको यह बना देता है कि इसको आप हवा में रीफ्यूल कर सकते हो, यानी कि हवा में इसमें फ्यूल भरा जा सकता है, इसको लैंड कराने की जरूरत नहीं है। और यह आधुनिक और फोर प्लस जनरेशन का फाइटर जेट है, एयरक्राफ्ट है। ठीक है, इसको बनाया किसने है, तो हाल के द्वारा इसको बनाया गया है। हाल कंपनी है हिंदुस्तान एयरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा। यह एक्टिव इलेक्ट्रॉनिकली स्कैंड एडे रडार तथा beyond visual range missile electronic warfare suite से लैस है। ठीक है, चलिए आगे बात कर लेते हैं इसमें अंत में Gulal Gota के बारे में। तो Gulal Gota जयपुर में लगभग 400 साल पुरानी परंपरा है। ठीक है, और यहाँ पे क्या किया जाता है, गुलाल को जो लाख होता है उसके अंदर भर दिया जाता है एंड then इसको छोटे गोलाकार की गेंदों में Gulal Gota के नाम से जाना जाता है। ठीक है, Gulal Gota जयपुर में मुस्लिम लाख निर्माताओं जो मनिहारी हैं उनके द्वारा तैयार किया जाता है। भारत सरकार द्वारा Gulal Gota जो कर्मचारी हैं उनको कारीगर कार्ड प्रदान किया गया है। इससे या इससे संबंधित जो योजनाएं हैं उनका लाभ उठा सकते हैं। Gulal Gota को भौगोलिक संकेतक जीआई टैग देने की मांग काफी टाइम से की जा रही थी। आगे बात कर लेते हैं अंत में प्रश्न की, Gulal Gota किस राज्य से संबंधित है, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश या फिर हरियाणा से? तो कमेंट बॉक्स में मुझे आंसर अवश्य दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।